बात करते हैं आज के क्विज के बारे में। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, एक एक कर कर अटेम्प्ट कीजिए, फिर इनका आंसर मैं आप लोगों को बताता हूं। या तो डायरेक्ट किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या फिर आप लोगों से ये किसी क्वेश्चन में स्टेटमेंट की फॉर्म में भी पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा और अपने आपको एक स्ट्रॉन्ग पोजिशन में आप लोगों को बनाना है तो प्रैक्टिस करते रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की। इसके द्वारा अभी मैन्युफैक्चर करने की बात की गई रेल कोचेज। तो इसके द्वारा बोला गया यहाँ पर जो तमिलनाडु के अंदर इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है वो कब स्टेब्लिश की गई ये आप लोगों को बताना है, और किसके द्वारा इसको इनोग्रेट किया गया 1955 में, ठीक है। ये वो फैक्ट्री है जिसके द्वारा ट्रेन 18, जिसको आप लोग वंदे भारत एक्सप्रेस के नाम से भी जानते हैं, वो बनाई गई है। तो हमारी कंट्री में मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के थ्रू ये ट्रेन बनाई गई, जो कि काफी न्यूज में है। GIMS ये काफी इंपॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट का, जिसके चलते सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के जो इंप्लॉय हैं उनको एक दूसरे के साथ में कनेक्ट किया जाएगा, खासकर अगर कोई मैसेज वगैरह सेंड करना है। जैसे आप लोग व्हाट्सएप, टेलीग्राम आप लोग यूज करते हैं, तो उसी के चलते यहाँ पर एक ऐसा ये प्लेटफॉर्म आप लोग इसको बोल सकते हैं। रीजन क्या है? रीजन सीधा सीधा ये है ताकि जो, जो दूसरे प्लेटफॉर्म है व्हाट्सएप, फेसबुक या सारे ये विदेशी कंपनियों के प्लेटफॉर्म है। हमारी कंट्री की जो इंफॉर्मेशन है वो भी विदेशों में जाके शेयर होती है, सेव होती है, तो इसको अपनी ही कंट्री में रखा जाए। तो ये किसके द्वारा डिजाइन किया गया? केरला की यूनिट है एनआईसी। तो एनआईसी की फुल फॉर्म क्या है? तो एक तरीके से जीआईएमएस और एनआईसी की फुल फॉर्म आप लोगों से यहाँ पर पूछ रहा हूँ, जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री, जो हमारा विदेश मंत्रालय है, उसके द्वारा इंडियन ओशियन डायलॉग, इसी के साथ में दिल्ली डायलॉग, तो ये दो डायलॉग देखने को मिले। अभी कहाँ पर सेलिब्रेट किए गए, यहाँ पर कहाँ पर ऑर्गेनाइज कराए गए, तो न्यू दिल्ली में प्रवासी भारतीय जो केंद्र है वहां पर इनको ऑर्गेनाइज कराया गया। तो एक तो क्वेश्चन डायरेक्ट ही बन जाएगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो दोनों इवेंट है वो एक साथ आप लोगों को नजर आए। इसी के साथ में जो थीम है दोनों की अलग अलग है, वो आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इंडियन ओशियन डायलॉग, तो इसकी थीम क्या है तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है। फिर यहाँ पर जो थीम है नेक्स्ट, यहाँ पर दिल्ली डायलॉग, उसकी क्या थीम है, तो ये आप लोग कंप्लीट करनी है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं, क्योंकि यूपीएससी का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन होता है जब थीम के बारे में बात करते हैं, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी के बारे में। अगर आप लोग अपना नंबर पोर्ट करना चाहते हैं एक नंबर से दूसरे नंबर पर, एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पर, तो आसानी से आप लोग कर सकते हैं। तो ये किसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है ये पर्टिकुलर एरिया, ये आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट हम लोगों ने डिटेल में निफ्टी के बारे में बात की थी, तो ये फर्स्ट टाइम कब इंट्रोड्यूस किया गया था, और आप लोगों को ये भी बताना है कि इसका जो आज के में प्रेजेंट अवतार है ये कब आया, यानी कि इसको इंट्रोड्यूस कब किया गया और फिर जो चेंज कर कर जो नया वर्जन है इसका वो कब आप लोगों को देखने को मिला, तो ये आप लोगों को बताना है। न्यूज में किस लिए था, इसलिए था क्योंकि ट्वेंटी फोर बाई सेवन निफ्टी आप लोग यूज कर सकते हैं, और मैंने आप लोगों को आईएमपीएस और निफ्टी के अंदर डिफरेंस भी बताया था। तो I hope कि आप लोगों को अंडरस्टैंड, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब जो भी आप लोग यूज करना चाहे उसको आप लोग यूज कर सकते हैं। देखिए लेक्चर का फायदा ये रहता है कि आप लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो चीजें सीखते ही सीखते हैं, कुछ ऐसी चीजें भी आप लोगों को जानने को मिलती है जो कि आप लोग लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं डायरेक्टली, यानी कि दोनों चीजों का फायदा है, तो इसलिए आप लोग अच्छे से इनको चीजों को देखकर चला कीजिए।
सबसे पहले बात करते हैं इंटीग्रल कोच फैक्ट्री स्टेब्लिश की गई थी 1952 में, पर बाद में इसको इनोग्रेट किया गया पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारी कंट्री के first prime minister of India के द्वारा 1955 में। गवर्नमेंट के द्वारा इंस्टेंट गवर्नमेंट जिसको बोलते हैं government instant messaging system GIMS, इसको बनाने की बात की जा रही है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय हैं और जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके बीच में कॉन्टैक्ट रखा जा सके। तो ये जो डिजाइन किया जा रहा है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो केरला यूनिट है वो यहाँ पर इसको डिजाइन कर रही है। तो क्वेश्चन बन जाएगा ये क्या है और कौन इसको डिजाइन कर रहा है, किस पर्पज से डिजाइन किया जा रहा है। तो ये पॉइंट आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। सिक्स इंडियन जो ओशन डायलॉग है और इसी के साथ में दिल्ली डायलॉग 11, ये अभी न्यू दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिले। तो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा इनको होस्ट किया गया। तो कौन सी मिनिस्ट्री होस्ट कर रही है इनको, डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री यानी कि विदेश मंत्रालय के द्वारा इसको होस्ट किया गया। पहला क्वेश्चन, ये दोनों एक साथ हो रहे हैं फर्स्ट टाइम, तो इसलिए भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, और दिल्ली में हो रहे हैं तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, हमारी कंट्री इनको ऑर्गेनाइज करा रही है। थीम क्या है दोनों की वो समझ लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इंडियन ओशन, यानी कि जो इंडियन ओशन है हमारी कंट्री के नाम पर जो एक ओशन है लोता वर्ल्ड में, इसके बारे में बात करते हैं। <coughs> सॉरी, यहाँ पर जो बात की जा रही है इंडो पैसिफिक, ये इसकी थीम है Indo Pacific reimagining the Indian Ocean through an expanded geography, ये तो होगी इसकी थीम। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है थीम के बारे में दिल्ली डायलॉग की, इसका बात की जा रही है advancing partnership in Indo Pacific. तो इंडो पैसिफिक जो वर्ड दो बार यूज किया गया तो इसका मतलब है इंडियन ओशियन और जो पैसिफिक ओशन है उनको दोनों को मिलाकर कैसे हम लोग डेवलपमेंट कर सकते हैं, खासकर जो आसियान कंट्री है उनको साथ में लेकर। तो ये फोकस यहाँ पर रहता है, तो इसके चलते दोनों थीम इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी के बारे में। तो telecom regulatory authority of India जो हमारी कंट्री में ट्राई जिसको आप लोग बोलते हैं, वो ये सारी चीजें रेगुलेट करती है। दिसंबर के महीने से जो रूल है वो थोड़े आसान बना दिए गए हैं, अब और जल्दी आप लोगों का जो नंबर है वो पोर्ट हो जाएगा अगर आप लोग पोर्ट कराना चाहते हैं तो। फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया गया निफ्टी सिस्टम, जो कि आप लोग यहाँ पर ट्रांसफर करते हैं पैसा 24/7, अभी हमारी कंट्री में किया गया इसको, तो पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था 1990 में एज इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। फिर बाद में निफ्टी किया गया इसको 2005 में, जो कि आज के डेट में और एडवांस बना दिया गया है, डायरेक्ट आप लोग इसको एंजॉय कर सकते हैं 24/7 बिना किसी टेंशन के। तो ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो कि आप लोग का आइडिया होना चाहिए। आइए बढ़ते हैं अगले सेक्शन की ओर। तो आप लोगों के सामने यहाँ पर क्वेश्चन है, बात की जा रही है ये ड्यू ड्रॉप्स के बारे में। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि इस तरीके से पत्तों के ऊपर ओस की बूंदें देखने को मिलती हैं। तो ये जो ओस की बूंदें होती हैं, जब बादल वाली रात होती है यानी कि क्लाउडी नाइट होती है, उस टाइम ये ओस की बूंदें नहीं देखने को मिलती हैं। यानी कि अगर आसमान में बादल हैं तो आप लोगों को ओस की बूंदें नहीं देखने को मिलती हैं। तो इसके पीछे क्या रीजन है, ये है क्वेश्चन आप लोगों के सामने। तो बेसिकली आप लोगों को पता है हमारी पृथ्वी जो है वो सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो ये सूरज हो गया, इसके चारों ओर चक्कर लगाती है। तो सूरज से ही बेसिकली जो यहाँ पर एनर्जी आती है वो सूरज से आती है, पर लेकिन इसके साथ में जैसे ही सूरज से हमारी पृथ्वी के ऊपर रोशनी पड़ती है, बहुत सारा एरिया ऐसा है कि हमारी पृथ्वी उसको रिफ्लेक्ट करती है, यानी कि जो यहाँ से रिफ्लेक्शन वापस जाता है, अगर वो आराम से वापस चला जाता है तो टेम्परेचर नॉर्मल रहता है, पर लेकिन जब वो रिफ्लेक्ट करने के बाद में एनर्जी जब पृथ्वी पर से रिफ्लेक्ट की जाती है, कई बार आसमान में जो बादल होते हैं वो उसको रिफ्लेक्ट नहीं होने देते और वापस उसे पृथ्वी पर ही भेज देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से पृथ्वी का टेम्परेचर जो होता है वो बढ़ जाता है, और पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ने की वजह से एक ऐसा इन्वायरमेंट जो कि ये जो यहाँ पर ओस की बूंदें हैं इनको फॉर्मेशन करने के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो नहीं मिल पाता है। बेसिकली जब बादल वाली रात नहीं होती है उस टाइम पर आराम से पृथ्वी जो है वो ठंडी रहती है और वहां पर आराम से ऐसा इन्वायरमेंट मिल जाता है ताकि ये ड्यू ड्रॉप्स बन सकें। इन ड्यू ड्रॉप्स को बनने के लिए टेम्परेचर जो है वो इनका जो टेम्परेचर है उससे कम टेम्परेचर अगर इनको मिले तो यहाँ पर तब ये ड्यू ड्रॉप्स बनती है। पर लेकिन टेम्परेचर उस टाइम पर क्या रहता है, ज्यादा रहता है जब बादल रहते हैं, क्योंकि वो वो बाहर नहीं जाने देते, जो भी हीट रहती है उसको वापस फॉरवर्ड कर देते हैं पृथ्वी के ऊपर। तो इसीलिए यहाँ पर क्लाउड जो रिफ्लेक्ट बैक करते हैं रेडिएशन, उसकी वजह से ये क्लाउडी नाइट में आप लोग को ड्यू ड्रॉप्स देखने को नहीं मिलती। तो ये है बेसिक इसका आंसर। काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है ये। बेसिकली आप लोग के आसपास भी आप लोगों ने कई बार ऐसी चीजें देखी होंगी, तो ऐसी बातें आप लोग जरूर ध्यान रखिए। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर ये बेसिकली बात कर रहा है रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट के बारे में। रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट से रिलेटेड जो डेटा है उसके बारे में बात की जा रही है, तो इससे रिलेटेड कौन कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर अगर रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट की बात की जाती है, उससे रिलेटेड डेटा की बात की जाती है, तो लो अर्थ ऑर्बिट आप लोगों को पता होना चाहिए। लो अर्थ ऑर्बिट जो रहता है वो लगभग 2000 किलोमीटर की डिस्टेंस पर, यानी कि ये पृथ्वी होगी, पृथ्वी से ऊपर अगर आप लोग चलेंगे तो 2000 किलोमीटर के अंदर यहाँ पर low earth orbit satellite basically आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो यही यहाँ पर पृथ्वी को नापते हैं, पृथ्वी पर क्या क्या सिचुएशन, क्या क्या कंडीशन है उनके बारे में बताते हैं। इसी के बेस पर कई बार रिसर्च कर कर हम लोग ये देखते हैं कि कहां पर कोयला पाया जाता है, कहां पर क्या क्या, कहां पर टेम्परेचर रह रहा है, कहां से साइक्लोन बेसिकली आने वाले हैं। जो ये इन्फॉर्मेशन दी जाती है ना कई बार कि साइक्लोन आने वाले हैं, उनके बारे में जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाती है, ये लो अर्थ सैटेलाइट बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं बेसिकली इस तरीके की इन्फॉर्मेशन के लिए। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। रिमोट सेंसिंग जो डेटा है उसका जो उपयोग किया जाता है उसके बारे में स्टेटमेंट आप लोगों के सामने है। बात की जा रही है यहाँ पर क्लोरोफिल कंटेंट जो वेजिटेशन में देखने को मिलता है स्पेसिफिक लोकेशन पे, उसके बारे में बात की जाती है। यानी कि जो क्लोरोफिल जिसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि ये क्या करता है, जो हरी पत्तियों वाले पेड़ पौधे होते हैं उनको अपना भोजन बनाने में हेल्प करता है। नेक्स्ट बात करें ग्रीन हाउस गैस का एमिशन, जहां पर पर्टिकुलर एरिया में राइस पेडी की या स्पेसिफिक लोकेशन में ये देखने को मिलता है, या फिर लैंड सरफेस का जो टेम्परेचर है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये सारा जो डेटा होता है ये बेसिकली रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट के डेटा से इस तरीके की बातें पता लगाई जा सकती हैं आसानी से। तो ये आंसर जो इसका यहाँ पर डी हो गया।
क्योंकि पृथ्वी के काफी पास में होता है वो, तो सारी चीजें सेंस कर लेता है, इसलिए बोला गया रिमोट सेंसिंग। यानी कि आप लोगों ने सुना ही होगा कई बार कि यार वो बहुत रिमोट एरिया में जाकर वो जगह मुझे मिली, तो रिमोट एरिया यानी कि एक तरीके से इस तरीके से चीजों का पता लगाना रिमोट एरिया तक जाकर, तो रिमोट सेंसिंग यानी कि रिमोट एरिया तक जाकर डेटा निकाल लेना, तो बेसिकली इसको रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट बोलते हैं। और यही सरफेस के काफी पास होता है। बाकी जो सैटेलाइट्स होते हैं वो लगभग आप लोगों को ये छत्तीस हजार किलोमीटर की डिस्टेंस तक देखने को मिलते हैं, पर लेकिन ये है लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट, ये लगभग आप लोगों को दो हजार किलोमीटर की डिस्टेंस पर देखने को मिल जाते हैं। तो इसके बारे में इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है जो आप लोग आइडिया रख सकते हैं। तो ये सारी बातें कि कहाँ कहाँ गैस, क्या टेम्परेचर है और किस तरीके से लोकेशन है, ये सारी बातें यहाँ पर ये सैटेलाइट बेसिकली बता देता है। ओके, तो सारा डेटा यहाँ पर बेसिकली रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट की डेटा से यूज किया जा सकता है इस तरह की इंफॉर्मेशन लेने के लिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर ये बात कर रहा है यहाँ पर मेथेन हाइड्रेट के बारे में। अगर मेथेन का फॉर्मूला आप लोगों से पूछे तो कोई होता है, कोई पूछा आप लोगों से होता है सी एच फोर। अगर यहाँ पर बात की जा रही है मेथेन हाइड्रेट के बारे में तो यहाँ पर इसका जो फॉर्मूला होता है तो उसमें आप लोगों को हाइड्रेट की बात की जा रही है, यानी कि पानी के कंटेंट आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो सी एच फोर के नीचे एट और यहाँ पर एच टू ओ हो गया उसके फोर्टी सिक्स, ये इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर मेथेन हाइड्रेट का फॉर्मूला बन जाता है। बाकी इसके बारे में जानते हैं क्या क्या बातें की जा रही है, एक एक स्टेटमेंट पढ़ते हैं उसके बाद में आंसर देखेंगे। सबसे पहले तो मोटी मोटी भाषा में आप लोगों को एक बार बता दूं आगे बढ़ने से पहले, आप लोगों को पता है जब हम लोग बात करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है और उसकी वजह से हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, पर लेकिन अगर आप लोग कार्बन डाइऑक्साइड के मीथेन के साथ में आप लोग कंपेयर करते हैं तो ये लगभग तीस गुना ताकतवर यहां पर होती है अगर हम लोग बात करें यहां पर पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ाने में as compare to carbon dioxide. यानी कि अगर मीथेन को आप लोगों को देखना है तो ये कार्बन डाइऑक्साइड से तीस गुना, यानी कि एक मीथेन यहां पर तीस, तीस में यहां पर सी ओ टू का मल्टीप्लाई करेंगे तब जाकर एक मीथेन के इक्विवेलेंट आएगा, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। यानी कि ज्यादा ताकतवर एक जो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ाने का काम ये मीथेन करती है। सबसे पहले बोला गया है कि जो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है तो ये आने वाले टाइम में मीथेन गैस जो है वो और ज्यादा यहाँ पर रिलीज होगी और इसकी वजह से और लार्ज स्केल पर यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ने के चांसेस हैं आने वाले टाइम पे। यानी कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से और, और ज्यादा ट्रिगर यहाँ पर हो सकता है जो पृथ्वी का टेम्परेचर या फिर ग्लोबल वार्मिंग। पहली स्टेटमेंट यहाँ पर यह है। दूसरी स्टेटमेंट में बोला गया है जो मीथेन हाइड्रेट है ये फाउंड किए जाते हैं आर्टिक टुंड्राज। ये बेसिकली अगर आप लोग जाएंगे नॉर्थ जो हमारी पृथ्वी हो गई उसके अगर आप लोग ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जाएंगे ऊपर यहाँ पर ये माना जाता है कि काफी कुछ यहाँ पर जो सरफेस के नीचे आप लोगों को देखने को मिलती है, जो खासकर सी फ्लोर के नीचे अगर आप लोग जाएंगे टुंड्रा फॉरेस्ट का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। तो वो जो वेजिटेशन है अगर वो वहां से ऊपर से ये जो प्रथा ये हट जाए तो काफी ज्यादा सी ओ टू निकलने के वहां पर चांसेस निकल कर आते हैं। इसीलिए कई बार जब बोलते हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया से हम लोग को अच्छे मटेरियल निकालने हैं, यानी कि कई सारे जो नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया नहीं सॉरी, जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो कंट्री है वो रिसोर्सेज निकालने की बात करते हैं, पर कई सारे साइंटिस्ट ये बोलते हैं कि रिसोर्सेज तो आप लोग निकाल लेना, पर उसके नीचे से जो सी, जो उसके नीचे सी एच फोर यानी कि मीथेन की जो क्वांटिटी निकलेगी वो काफी खतरनाक होगी और इन्वायरमेंट को काफी गर्म करने का काम कर सकती है और इसकी वजह से और लार्ज स्केल पर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। क्योंकि अगर मान लीजिए एक बार आप लोग जैसे ग्लेशियर की बात करते हैं जहां पर बर्फ जमी रहती है, वहां से अगर सी एच फोर बाहर निकलती है तो सी एच फोर बाहर निकलती है, ये कार्बन डाइऑक्साइड से तीस गुना ज्यादा ताकतवर है, तो ये एकदम टेम्परेचर बढ़ाएगी। जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वहां पर तो पर्टिकुलर एरिया में क्या होना स्टार्ट हो जाएगा, ये बर्फ पिघलनी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे वो बर्फ पिघलनी स्टार्ट होगी तो वहां पर क्या होगा, उस तरीके से आप लोग देखिए फिर और ज्यादा सी ओ टू बाहर निकलनी स्टार्ट हो जाएगी, या फिर सी एच फोर आप लोग बोलिए सी एच फोर और ज्यादा बाहर निकलनी स्टार्ट हो जाएगी, उसका कंटेंट बाहर निकलना स्टार्ट हो जाएगा और ये और लार्ज स्केल पर हमारी पृथ्वी को गर्म करेगा। तो आने वाले टाइम पर काफी लार्ज स्केल पर जो ग्लेशियर या बर्फ जमी है वो काफी पिघल कर सीधा ओशन में जाएगी और जैसे ही ओशन का लेवल बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, आसपास वाले जो भी आप लोगों को ये आसपास वाले जो भी आइलैंड एरिया आप लोगों को देखने को मिलते हैं वो डूबते चले जाएंगे। तो ये एक पूरा प्रोसीजर आप लोगों को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही हो गई। और बाकी अगर आगे बढ़ा जाए तो मीथेन आगे चलकर यहाँ पर ऑक्सीडाइज करने का भी काम करती है कार्बन डाइऑक्साइड को, यानी कि और लार्ज स्केल पर ये इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिल सकता है। तो ये तीनों ही जो स्टेटमेंट हो गई यहाँ पर ये करेक्ट है, यानी कि आने वाले टाइम में अगर मीथेन निकलती है तो वो ये इंपैक्ट आप लोगों को डालती हुई नजर आएगी पृथ्वी के ऊपर लार्ज स्केल पर। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ यहाँ ये आप लोगों के सामने है, कुछ ऐसे एलिमेंट के नाम दे रखे हैं और पूछा जा रहा है कि बेसिकली ये कहां पर यूज किए जाते हैं जो केमिकल यहाँ पर ये आप लोगों के सामने है। पहला, पहला जो नाम दे रखा है यहाँ पर यह है कार्बोफ्यूरॉन के बारे में, दूसरा है मेथाइल पैराथियोन के बारे में, और तीसरा है यहाँ पर यह, यह है फेरेट, और चौथा है यहाँ पर यह है ट्रायोजोफो, यह है ट्रायोजोफोस, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके के ये नाम है यहाँ पर। बेसिकली पूछा गया है कि ये कहां पर यूज किए जाते हैं केमिकल। तो ये जो इसका सही आंसर है ये है ए, जो पेस्टिसाइड्स होते हैं यानी कि जो कीटनाशक होते हैं उसमें बेसिकली एग्रीकल्चर के लिए जो यूज किया जाता है उसमें इनको यूज किया जाता है कीटनाशक को खत्म करने के लिए, यानी कि एक तरीके से किसानों की हेल्प करने के लिए यहाँ पर इनको बनाया जाता है कीटनाशक को खत्म करने के लिए। पर लंबे समय पर आप लोग देखेंगे ज्यादा अगर कीटनाशक ऐसे यूज किए जाते हैं तो इनडायरेक्ट वे में ये इंसानों के अंदर फूड चेन के थ्रू इंसानों के अंदर एंट्री करते हैं और आने वाले टाइम पे इंसानों के अंदर भी नेगेटिव इंपैक्ट इनका देखने को मिलता है। तो वो भी एक काफी बड़ी बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। तो आंसर हो गया यहाँ पर कृषि में कीटनाशक की तरीके से, ठीक है। तो ए आंसर हो गया। आगे चलते हैं, आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है आप लोगों के सामने। रीजन क्या है ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने के एग्जाम में, वो ये है रिसेंटली अभी दिल्ली के आसपास जो भी एरिया है यानी कि उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, या और भी जो एरिया है यहाँ पर पंजाब वाला एरिया, यहाँ पर फसल के जो रेजिड्यू है यानी कि जो अवशेष है वो काफी जलाया जाता है और उसकी वजह से कई सारी जो चीजें एक्टिविटी आप लोगों को एनवायरनमेंट में देखने को मिलती है, उसकी वजह से दिल्ली में काफी पोल्यूशन निकल कर आता है। तो इसीलिए यहाँ पर ऐसी चीजें आप लोगों के सामने है जो क्वेश्चन बन जाते हैं। नॉर्मली बोला जा रहा है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, या फिर यहाँ पर ओजोन या फिर सल्फर डाइऑक्साइड, ये जो इस तरीके की जो गैसेज हैं ये यहाँ पर रिलीज होती है एटमॉस्फेयर में, जो बर्न करते हैं यहाँ पर बायोमास जो भी है यहाँ पर, यानी कि रेजिड्यू जो फल, जो फसल के हैं। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? क्या सारे के सारे ऑप्शन सही है यहाँ पर? जी हाँ, डी सही है यहाँ पर। अगर आप लोग किसी क्रॉप को जलाते हो तो S O two, C H four, C O two, C O, N two O, यहाँ पर ये सारी जो क्वांटिटी आप लोगों को देखने को मिलती है, तो ये सारी इस तरीके से गैसेज यहाँ पर निकलती है अलग अलग क्वांटिटी में, जो कि इन्वायरमेंट को काफी लार्ज स्केल पर इन्फ्लुएंस करती हैं। तो ये जो भी ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों के सामने है ये सारे के सारे कवर इसके अंदर हो जाते हैं, ठीक है। और बेसिकली आप लोग अगर यहाँ पर देखेंगे मीथेन की अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले बात की, और इसी तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड और जो जो यहाँ पर सल्फर की बात करते हैं, ये तो अगर कोई जलाते हैं आप लोग तो वन टू थ्री तो देखने को मिलते ही हैं, ठीक है। और ओजोन भी यहाँ पर क्या आती है, ग्रीन हाउस गैस के अंदर में आती है। तो इस तरीके से आप लोग इसको देख सकते हैं एनालिसिस करके। तो आंसर यहाँ पर इसका डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है सीएनजी के बारे में, और सीएनजी में भी यहाँ पर एचसीएनजी के बारे में, यानी कि जो हाइड्रोजन रिच जो सीएनजी है, यानी कि जिसको सीएनजी को आप लोग क्या बोलते हैं, सीएनजी की फुल फॉर्म भी आप लोगों से कई बार पूछी जाती है, बेसिकली कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो एच लगा दिया तो यहाँ पर हाइड्रोजन कंप्रेस नेचुरल गैस, तो इसके बारे में बात की जा रही है। बेसिकली ये ट्रांसपोर्ट व्हीकल में यूज की जाती है, तो कौन सी स्टेटमेंट इससे सही है, ये यूज की जाने का क्या क्या फायदा है, ये बात की जा रही है। सबसे पहली बात की जा रही है कि एच सी एन जी जो है ये एमिशन है, ये कार्बन मोनोऑक्साइड का जो एमिशन है वो यहाँ पर देखने को मिलता है, उसको क्या करती है, एलिमिनेट कर देती है। पहली स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोली गई, यानी कि मेन एडवांटेज जो है कार्बन मोनोऑक्साइड के एलिमिनेशन, ये कार्बन मोनोऑक्साइड के एमिशन को एलिमिनेट कर देती है, यानी कि कंप्लीटली खत्म कर देती है। तो देखिए अगर ऐसी कोई स्टेटमेंट आप लोगों के सामने आते हैं कि एलिमिनेट कर देना, कंप्लीटली खत्म कर देना, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। ये क्या करता है, कुछ घटा सकता है, तो लगभग ये क्या करती है, इसको सत्तर परसेंट के करीब यहाँ पर इसको रिड्यूस कर देती है जो कार्बन मोनोऑक्साइड का एमिशन होता है। तो बिल्कुल घटा देना तो गलत बात है यहाँ पर, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गई, तो ये भी गया और ये भी गया, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर सेकंड की। नेक्स्ट में यहाँ पर बोला गया है कि जो एच सी एन जी है ये as a fuel carbon dioxide की अगर बात की जाए यहाँ पर, तो उसकी बात की जा रही है कार्बन डाइऑक्साइड और जो हाइड्रोकार्बन एमिशन होते हैं उसको रिड्यूस कर देती है। तो रिड्यूस वर्ड सही है यहाँ पर, ऐसी चीजें जरूर करते हैं ये। तो इस तरीके से यहाँ पर ये भी गया। अगर आगे भी आप लोग नहीं पढ़ेंगे तो भी आंसर का इसका आंसर दे सकते हैं, आंसर यहाँ पर बी हो गया। अगर बात करें ये हाइड्रोजन जो रहता है ये up to the one by fifth volume ये ब्लेंड किया जा सकता है सीएनजी के साथ में आसानी से बसेस का फ्यूल लेने के लिए। तो ये यहाँ पर स्टेटमेंट है, तो ब्लेंड किया जा रहा है ये आसानी से, ये अच्छी बात है यहाँ पर, ताकि इसको अच्छे से यूज किया जा सके। पर लेकिन यहाँ पर जो बोला गया है, बोला गया है लेस एक्सपेंसिव है सीएनजी कंपेयर में, ये ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है, लेस एक्सपेंसिव नहीं है, इसीलिए इतने लार्ज स्केल पर इसको यूज करते हुए आप लोग नहीं पाएंगे। तो फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गई, आंसर आप लोगों के सामने हो गया बी। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं बेसिकली, क्योंकि आज के डेट में क्लाइमेट चेंज पर काफी फोकस दिया जा रहा है और कैसे हम लोग अपना ईंधन ऐसा बना सकते हैं ताकि वो ज्यादा नुकसान न पहुंचाए और अच्छे फायदे के लिए कैसे उसको यूज किया जाए, ये बेसिक फोकस आप लोगों के सामने निकल कर आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात कर रहे हैं कुछ स्पेसीज के बारे में, अलग अलग चीजों के बारे में। टर्टल कछुए की बात की जा रही है, फिश की बात की जा रही है, मेराइन जो मैमल्स होते हैं यानी कि जो भी यहाँ पर जीव जंतु जो पाए जाते हैं पानी के अंदर, स्तनधारी जो जिनको आप लोग बोल सकते हैं, स्नेक यानी कि सांप की बात की जा रही है। तो इनके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है कि कौन कौन सी कैटेगरी में आते हैं। हर्बीवोर बोला गया है, ऊपर के जो तीन हैं हर्बीवोर बेसिकली आप लोग बोल सकते हैं शाकाहारी, ठीक है। और यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर ये विविपेरस बोला गया है, ये इनको बोला जाता है कि जो अंडे देने वाले होते हैं नॉर्मली अगर देखा जाए, पर लेकिन जो बच, जो पेट में ही बच्चा पेट में ही बच्चा डेवलप हुए और वो अंडे की फॉर्म में बाहर नहीं निकले, उसको बोलते हैं यहाँ पर विविपेरस, ठीक है। तो इसमें से ये क्या कौन सी कैटेगरी है, तो सम स्पीसीज जो टर्टल है उनको बोला गया शाकाहारी है, यानी कि कछुए की कुछ स्पीसीज शाकाहारी है, जो मछलियां हैं उनकी कुछ स्पीसीज यहाँ पर ये शाकाहारी हैं, मेराइन मैमल्स की कुछ स्पीसीज शाकाहारी हैं, उसी तरीके से सांप की कुछ जो स्पीसीज हैं वो विविपेरस हैं, यानी कि यहाँ पर बच्चे को डायरेक्ट जन्म देती है, अंडे नहीं देती हैं। तो जो आंसर यहाँ पर ये डी है। देखिए कई सारी कैटेगरी आप लोग अलग अलग देखने को मिलेगी। अब कछुए की भी कई सारी प्रजातियां, मछलियों की कई सारी प्रजातियां हैं, मैमल्स अलग अलग तरीके के हैं। तो इस तरीके के अगर कोई भी क्वेश्चन आप लोग को आते हैं कि सम स्पीसीज ऐसी हैं, तो कोई ना कोई ऐसी स्पीसीज जरूर होगी जो इस कैटेगरी में आ जाएगी, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर ये सम जो वर्ड हो गया ना यहाँ पर सम, तो इसका कोई लेंथ और ब्रेथ नहीं है, कितनी स्पीसीज इसमें आ सकती है कितनी नहीं आ सकती है। तो ये बेसिकली आप लोग कैसे फाउंड कर सकते हैं, ये बेसिकली आप लोग देख पाएंगे इस बेस पर कि हाँ क्या ऐसा कुछ हो सकता है। हाँ जरूर हो सकता है, क्योंकि हमारी जो पृथ्वी है वो बड़ी ही विचित्र चीजें यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाती है, ठीक है। ऐसे भी पौधे हैं जो यहाँ पर कीट पतंगों को खाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मांसाहारी पौधे आप लोग उनको बोल सकते हैं। तो हर एक चीज यहाँ पर किसी न किसी कैटेगरी में कुछ ना कुछ आप लोगों को देखने को जरूर मिल जाएगी। तो इसलिए अगर कोई ऐसी स्टेटमेंट आती है जो सम वर्ड यूज करती है जिसका कोई नाप आप नाप तोल आप लोग नहीं कर सकते, वो बेसिकली आप लोगों को सही स्टेटमेंट देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आंसर डी हो गया। आगे चलता हूं। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है ये पायरोलिसिस और प्लाज्मा के बारे में। अगर आप लोग इस शब्द का मतलब भी समझते हैं तो हल्का सा आप लोग आइडिया लगा सकते हैं। इस शब्द का पायरोलिसिस का बेसिक मतलब ये होता है कि किसी भी चीज को हाई टेम्परेचर पर लेकर उसको डिकम्पोज करना, यानी कि उसको अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर देना। और नॉर्मली आप लोगों को चार स्टेज देखने को मिलती है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। पर प्लाज्मा यहाँ पर बेसिकली फोर्थ स्टेट यहाँ पर मानी जाती है। तो बोला जा रहा है कि ये जो टर्म है जो यहाँ पर पायरोलिसिस और प्लाज्मा गैसिफिकेशन है, ये कहां पर मेंशन्ड है, यानी ये कहां पर इनका उल्लेख किया गया है। तो आंसर है आप लोगों के सामने यहाँ पर D, waste to energy technology. जब यहाँ पर वेस्ट से एनर्जी हम लोग क्रिएट करते हैं, जो कोई भी वेस्ट है उसको यूज करके, तो उस टाइम पर यहाँ पर ये शब्द यूज होते हैं, यानी कि इस तरीके से यहाँ पर इनका यूज किया जाता है कि यहाँ पर हाई टेम्परेचर भी इसको डिकम्पोज करने की कोशिश की जाती है। बेसिकली प्लास्टिक वगैरह भी अगर है तो उसको हाई टेम्परेचर पर डिकम्पोज करने की कोशिश की जाती है ताकि उससे एनर्जी या फिर दूसरा कोई मटेरियल बनाया जा सके। तो ऐसे आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो आंसर क्या हुआ यहाँ पर, आंसर डी हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहे हैं सी ए एस नाइन के बारे में। इसके बारे में हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया है, याद होगा अगर आप लोग द हिंदू के आर्टिकल सुनकर चलते हैं तो यहाँ पर यह है बेसिकली एक जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी, यानी कि अगर मान लीजिए बॉडी में कोई प्रॉब्लम है तो वहां पर उसका जीन आप लोग कट कर कर वहां पर एक रिपेयर जीन लगा सकते हैं। वहां पर बेसिकली बॉडी में जेनेटिक प्रॉब्लम को भी ठीक किया जा सकता है इस टेक्नोलॉजी के बेस पर, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो जीन एडिटिंग यहाँ पर ये टेक्नोलॉजी है जो कि यूज की जाती है, जिसको आप लोग कास नाइन बोलते हैं। तो डायरेक्ट आंसर है आप लोगों के सामने यहाँ पर आंसर हो गया ए, यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर है। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग आंसर दे सकते हैं अगर कोई भी आप लोग बैंड यूज करते हैं, यानी कि जिस तरीके से कई सारे बैंड आते हैं मार्केट में, आज के में घड़ी की जगह लोग बैंड यूज करना ज्यादा पसंद करते हैं। इससे बेसिकली आप लोग कई सारी चीजों का पता लगा सकते हैं, अपनी स्लीप मॉनिटर कर सकते हैं, हार्ट बीट मॉनिटर कर सकते हैं, कितना आप लोग चल रहे हैं उसके बेस पर आप लोग अपना डेली का डिस्टेंस, कैलोरी बर्न, अलार्म वगैरह ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिल जाती हैं। तो उसी के बारे में बोला गया कि वियरेबल टेक्नोलॉजी, यानी कि जिसको आप लोग पहन सकते हैं, ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में बात की जा रही है। तो कौन कौन सी ऐसी डिवाइस यहाँ पर देखने को मिलती है जो कि बेसिकली पहनी जा सकती हैं। तो सबसे पहले बात की जा रही है location identification of person, location identify की जा सकती है। ये तो नॉर्मली आप लोग फोन में भी या फिर बैंड आप लोग बांध लेते हैं, उसमें भी अच्छे अच्छे बैंड आते हैं अलग अलग कंपनी का, आप लोगों को फिटबिट हो गया या फिर जो छोटे नॉर्मल बैंड आते हैं, मी के भी बैंड देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो एप्पल के बैंड आते हैं अगर आप लोग हाई लेवल पर जाएंगे तो ये सारी बातें आप लोग को बता सकते हैं। स्लीप मॉनिटरिंग पैटर्न, तो ये तो आप लोगों को छोटा मोटा बैंड भी बता देगा जो कि स्लीप मॉनिटरिंग पैटर्न आप लोगों का कैसा है। इसके बाद में बारी है, इसी के साथ में बारी की जा रही है यहाँ पर नेक्स्ट ये है assisting the hearing impaired person, यानी कि जिसको सुनता नहीं है उसकी हेल्प करने के लिए भी वियरिंग आज के में कई सारी कान में आप लोगों ने देखा होगा मशीन यूज की जाती है। तो ये सारी ही ऐसी डिवाइस है जिनको वियरेबल डिवाइस आप लोग बोल सकते हैं और ये टेक्नोलॉजी इंसान को काफी लार्ज स्केल पर आज के में फायदा पहुंचा रही है। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर, आंसर डी हो गया। ओके।